नमस्कार दोस्तों आज हम देखेंगी computer series के अंतरकेत एक और महतपूर टापिक computer security के बारे में computer security के बारे में चर्चा करें तो computer में store data तथा transfer data की सुरक्षा करना इसका महतपूर उद्दे से है याद रखेगा यह unauthorized user से बचाता है कोई भी unauthorized user के एक और में पहुंच करके उसके data का छड़ चाड़ करता है उसे से बचाओ करना आपका computer security कहलता है साथ ही साथ इसमें id और password लग रहता है user id और password आप देखते हो अपने mobile phone आपकी computer आपके tablet ये सब में हमेशा जैसे on करते हो तो आप user id यूज केरते हो आप pattern lock रखते हो मतलब उतनी तो वो क्या करता है कि कोई भी unauthorized जैसे कि आपका laptop पढ़ा है कहीं पर माय चला गया और वहाँ पर उसको use करने लग गया तो use नहीं कर पाऊंगे जब वो lock है security में है id password लगा है और अगर कर लेता हो तो आपके data को चुरा भी सकता हो कुछ भी कर सकता हो इसी कारण उसको id password से lock रखा जाता है secure रखा जाता है ये data को नाश्टा होने से बचाता है ये भी याद रखीगा अब इसके लिए अलग-अलग cyber attack होते हैं ठीक है computer security अलग-अ cyber attack से बचाने का काम करता है तो उन्ही cyber attack के बारे में हम लोग आज चर्चा करेंगे जिसमें spoofing, sniffing, phishing, spam, hacking, smurfing ये सब आज आता है ठीक है इसी को एक-एक करके आज हम लोग deal करने की पोसिस करेंगे ठीक देखते हैं सबसे पहले हम लोग देखें तो spoofing, spoofing होता क्या है? Spoofing के बारे में चर्चा करें तो ये आपका नकली पहचान बना करके मतलब आप समझे कि अपना पहचान छुपा लेगा और एक आपका fake ID नकली पहचान बनाएगा और नकली पहचान बना करके किसी दूसरे user को attack करता ह है और उस user के data को चुराने का काम करता है तो ये नकली पहचान बना करके आपका data चुराने का काम करता है याद रखिएगा समझते हैं image के माध्यम से ये आपके user है और ये user कुछ भी काम कर रहा है यहाँ पर ये आकरशन लालच देगा ठीक है? आकरशन लालच देगा कुछ न कुछ message, mail या आपके किसी न किसी activity से ये इसके data को चुराने के लिए जैसे ये लालच में आ जाएगा इसके जो message कुछ भी उसको activate करेगा ये इसके data को चुराने का काम करता है याद रखिएगा ये hacker है तो ये आपका नकली पहचान बना करके किसी दूसरे user के data को चुराने का काम क्या कहलाता है इस pooping कहलाता है याद रखिएगा इसके बाद हम लोग देखेंगे hacking hacking तो hacking करने वाला क्या कहलाएगा hacker ठीक है? hacking के type से समझते हैं तो hacking को हम लोग तीन type में देखते हैं तीन type में एक होता है आपका blue hat hacker एक होता है white hat hacker और तीसरा होता है black hat hacker याद रखिएगा blue hat hacker, white hat hacker और आपका black hat hacker blue hat hacker क्या करेगा? तो ये network की कमी को उजागर करने का काम करता है ये hacker white hat hacker देखाओगे तो network की कमी को दूर करने के लिए ये बताने का काम करता है black hat hacker सबसे खतरनाक hacker होता है ये किसी भी network में घुस करके ये data के साथ छेड़ छाड़ करता है, data को नश्ट कर सकता है ये black hat hacker का काम है समझे यहाँ पर types of hacker में ये black hat, black hat, hat मतलब तोपी मतलब ये काले कलर का तोपी पहना हुआ hacker याद रखिएगा तो hacking इसी तरीके से होता है, याद रखिएगा, hacking में क्या किया जाएगा, कि दूसरे user के आपके data को ये चोरी करेगा, छेड़ छाड़ करेगा, और नश्ट कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, ये hacking कहलाता है इसी के थुरू आप देखोगे, तो किसी के account से पैसा गयाप कर दिया जाता है, किसी के आपके mobile phone से किसी data को चुरा लिया जाता है, ये hacking कहलाता है, याद रखिएगा इसके बाद हम लोग देखेंगे, cracking, cracking सब्द, ये भी एक cyber attack है, ये cyber attack है, याद रखिएगा cyber attack है, अब इसमें क्या होगा, तो इसमें क्या होता है, कि किसी भी आपके password को तोड़ना, crack करना कहलाता है उसी से आपका cracking आया है, किसी भी account के password को, password को क्या करना, तोड़ना, पासवर्ड को तोड़ना, क्या कहलाएगा, crack करना, और वो ही cracking कहलाती है यहाँ पर देखिए, image से देखिए, password crack, आप देखते रहते हो, किसी account के, या किसी के, आपके bank के, आप password को जान करके, उससे पैसा पूरा गयाप कर लिया जाता है यह password cracking कर लाता है, करने वाला cracker, password cracker, ठीक, इसके बाद हम लोग देखेंगे, phishing, phishing बहुत महतुपूर, phishing मतलब होता है, मचली, आप सब जानते हो, खाते भी होगे, है न, very tasty, phishing मतलब, मचली, very tasty, ठीक है, हमें तो पसंद है भई, कई लोग नहीं खाते हैं, ठीक, याद रखेगा, तो फीस, यह मचली, और मचली पकड़ना क्या कर लाएगा, phishing कर लाएगा, देखी यहाँ पर, image देखी, यह आपका बंदा है, यह एक गरी लगा रहा है, हम लोग 36 गरी में बोलते हैं, गरी लगाना, मचली पकड़ने के लिए जो टेक्निक की यूच किया जाता है, उसको 36 गरी लगाना, तो गरी में क्या किया जाता है, ऐसा नुकिला आपका रहेगा, उसमें आपका आटा गूथ दिया जाएगा, और उसको फेंक दिया जाता है, तलाब में, मचली उसको लालच में आकर के खा लेता है, अब उसमें है आपका नुकिला काटा, न hacker लालच दने के लिए बहुत सारे message, email, यह सब user को भेजेगा वो user इस लालच में आकर के उस message या आपके आकरशड, आकरशड mail है उसको देखेगा, जैसे activate करेगा वो यहाँ पर जो user है उसके data को चोरी कर लेगा, तो यह आपका कहलाता है phishing, तो phishing आपका देखोगे, मचली पकड़ने का तरीका, और मचली पकड़ने की तरीका से ही कोई भी hacker किसी दूसरे user के data को चोरी करता है वो कहलाता है, cyber attack के रूप में आपका phishing याद रखेगा, ठीक है? इसके बाद हम लोग देखेंगे key logger, key logger देखोगे, तो एक प्रकार का एक software होता है याद रखेगा, क्या है? software है, और ये software देखोगे, तो कैसा software है? ये आपका जासूसी करने वाला software है, कैसा software है? जासूसी करने वाला software है, इसको कैसे जूच किया जाता है? तो आपका key logger एक software जिसको computer में, tablet में, mobile phone में, इस software को क्या कर दिया जाएगा, install कर दिया जाएगा, अब जैसे, मान लिजे मेरे computer में, ये keylogger software install है, तो मैं कुछ भी button दबाऊँगा, keypad में, या कुछ भी activity करूँगा, वो क्या करते जाएगा, वो software उसको record करते जाएगा, record करेगा, और record करके बाद में hacker जो use कर रहा है, उसको ये available करा देता है, ताकि ये पूरी जानकारी, पूरी password, id सब इसको पता चल जाता है, और उसके through, उसके personal data को नुकसान पहुँचा सकता है, ये याद रखीगा, ये keylogger देखोगे, तो ये spyware का प्रकार है, spyware का एक प्रकार है, ये spyware मतलब होता है, spy मतलब जासूसी, जासूस, और spyware मतलब जासूसी करना, इसी का एक type है, keylogger, याद रखीगा, ओके, तो ये आपको keylogger, देखी, image में भी देखोगे, यहाँ पर type कर रहा है, यहाँ पर निगरानी के लिए आख का दिखाया गया है, ठीक है, spam, spam के बारे में चर्चा करें, तो spam क्या होता है, तो spam देखोगे, किसी भी आवांचित आपके message है, या आपके call है, उनको दूर रखने के लिए आपका spam के रूप में ये notification देता है, याद रखीगा, तो आवांचित message या call, यही क्या कहलाता है, spam कहलाता है, इससे द रहने के लिए हम लोग क्या यूज करते है, filter यूज करते है, filter या anti spam software का यूज किया जाता है, anti spam software का यूज किया जाता है, याद रखीगा, spam से बचने के लिए, ये आप spam के बारे में और देखें, तो spam क्या करता है, ये मुख्यता विग्यापन के लिए, विग्यापन देन के लिए लगातार आपके mobile phone में call के through या message या mail के through इसको भेजा जाता है यह spam message यह spam call इस तरीका true caller में तुरंथ spam call करके दिखा दिता है यह आपके देखोगे तो यह data को नुकसान नहीं पहुंचाता इसको भी आपको जानना है तो यह spam मुख्यता आपका देखोगे तो marketing के लिए है जो अधिक से अधिक विज्यापन देने का काम करता है यह एक सस्ता और आपका असान माध्यम होता है sniffing को समझना है बहुत important यह सब्द देखोगे तो sniffing भी चोरी करना ठीक sniffing का मतलब भी होता है चोरी करना लेकिन कैसे चोरी करना माल लेजिए दो user है ठीक है कोई भी डेटा को यहाँ पर hacker होगा और यह hacker देखोगे तो यह hacker इस डेटा को यहाँ तक पहुचने से पहले ही यह क्या कर लेगा इस पर attack माला कशने हरे जोरी कर लेगा आपका क्या कहलाता है Nephing कहलाता है आप समझे тут यह अपका user ठीक है और यह hacker ठीक है तो यह यहां तक पहुंचने से पहले ही क्या कर दिता है चोरी कर लिता है और इसको कैसे करता है एसा तो यह आपके network का जो ip address होता है ip address को bg कर दिता है और bg करके वो बीच में ही डेटा को चुरा लेता है यह आपका sniffing कहलाता है इसके बाद हम लोग देखेंगे smurfing smurfing के बारे में चर्चा करें तो smurfing आपका देखोगे यह network के IP address पर based है याद रखेगा network के IP address पर based है ठीक IP address पर based है और इसमें क्या क्या जाता है hacker क्या करता है इसमें network के IP address को क्या कर देता है hacker bg कर देता है bg कर देगा उस पर बहुँ सारे attack करके bg कर देगा अब कोई भी user है वो कोई user है कोई data चाह रहा है network से तो उनको वापस नहीं मिलेगा और इसी बीच में ये क्या करेगा data को चुराने का काम करता है ये कहलाता है smurfing और इस system को कहते हैं आपका DOS denial of service ठीक है denial of service मतलब आप network को bg करके service को क्या कर रहे हो रोक रहे हो बाधित कर रहे हो और बीच में आप data चुराने का काम कर रहे हो तो ये denial of service कहलाता है ये denial of service टेकनिक पर work करता है इस smurfing याद रखेगा इसके बाद हम लोग चर्चा करें तो digital हस्ताक्षर digital हस्ताक्षर के बारे में बात करें तो ये एक महत्पूर चीज है computer security के दृष्टी कोड से ये आपके ऐसा signature होता है जो digitally आपके stored रहते हैं data के रूप में stored ये आपका देखोगे तो इसका नकल नहीं किया जा सकता याद रखे कोई भी वेक्ती दुसरे के sign को करके कोई भी bank से पैसा निकाल लेना या कुछ और काम कर लेना ये नहीं किया जा सकता इसी कारण digital signature का concept आया और digital signature देखोगे तो computer security के लिए बहुत महत्वपूर है याद रखना है computer security के लिए बहुत महत्वपूर है ये digital signature इसके बाद हम लोग इसे संबंदित mcq पर चर्चा करेंगे तो सबसे पहला question देखेंगे कि नकली पहचान का प्रयोग कर आनाधक्रीत data चुराना क्या कहलाता है अभी मैं पढ़ाया हूँ इसको है ना नकली पहचान बना लेना और user से data चुराना क्या कहलाता है आपका option है spoofing, sniffing, spooling, smurfing spoofing sniffing में क्या होता है एक जगा से दूसरे जगा पहुचने से पहले ही चुरा लेना और smurfing में denial of service के through आपका data चुरी करना यह आपका तो answer हो जाएगा ए ठीक है second question देखें तो user द्वारा भेजे गए data packet को प्राप्त करता तक पहुचने के पहले ही चुरा लेना अब भी जश्ट बताया हो क्या sniffing smurfing यह है sniffing याद रखना smurfing तो denial of service पर बेश रहे ठीक है तिसरा question देखेंगे निम्नो में से कौन सा एक computer attack का प्रकार नहीं है तो नहीं है पुछा है सबसे पहले इसको underline करेंगे नहीं है phishing पढ़े हैं हम लोग sniffing पढ़े हैं आपका spoofing पढ़े हैं striking नहीं पढ़े हैं answer हो जाएगा D याद रखेगा तो इसमें answer हो जाएगा D striking next question देखें तो चाउता question आपका computer तथा internet के माध्यम से किया गया कोई भी गैर कारूनी कार कोई भी गैर कानूनी कार क्या कहलाता है इसका answer क्या आजाएगा unauthorized access cyber crime digitally theft identity theft कौन सा answer होगा आप reply करेंगे ठीक है और यहाँ से इस topic से एक question कोई भी व्यापम की exam हो आना तै है याद रखेगा यहां से बहुत बार question पूछा गया है और बहुत एक महतपूर topic है इसको आप पूरा देखेगा और समझने कोशिस कीजिएगा मैं असान बास आप बताने कोशिस किया हूँ ठीक है और ऐसे ही content प्राप्त करने के लिए हमारे competition community से जुड़े रहे है Thank you